वेल्कम दोस्तों Learn spoken English like a baby चैनल पर आपका स्वागत है आज हमारी क्लास टेंथ है आज हम बात करेंगे प्रेजेंट कंटिनुस टेंथ के बारे में पहले हम जो है रूल समझेंगे और उसके बाद में एक्जाम्पल लेंगे तो देखिए दोस्तों प्रेजेंट कंटिनुस टे इससे बात में हमारा वर्ब के साथ में हमारा ऐएंजी आता है वर्ब के साथ में आई ऐन जी जो है यह हमारा प्रेजेंट कंटिनुस टेंथ कっぱe है तो जैसे हमें ले ल Woo subject है हमारा जैसे he is playing तो he में क्या ही जो है सब्जेक्ट है इसका हो अमारा helping वर्ब है और playing क्या है play हमारा वर्ब है और उसके साथ में आए येंजिए ये तो ही के साथ में इस आता है अगर यहां पर यू होता तो आर आ जाता और आई होता तो एम आ जाता तो he is playing उसके बाद मैं next example ले लेते हैं तो देखिए जब हमें negative sentence बनाना होता है तो हम बोलते हैं हमें पता हैं कि हम not add करते हैं तो subject के साथ में is MR और उसके बाद में note आ जाएगा जैसे कि he is not playing तो इसके बाद में not add कर दिया तो यह negative sentence बन गया अच्छा तो आप यह question sentence कैसा बनेगा जब हम हमारी helping verb को आगे ले आते हैं subject से आगे ले आते हैं तो हमारा question sentence बन जाता है जैसे is he playing तो इस जो था वो हमने आगे लिए तो is he playing तो यह हमारा question sentence बन गया तो इस तरीके से हम तीन तरह के sentences में बनाते हैं अब uses समझ लेते हूं क्या example ले लेते हैं देखिए एक तो present continuous का use है कि describe something which is happening at the exact moment of speech जो जिस समय हम बोल रहे होते हैं moment of speech के समय कोई भी चीज घटना घटित हो रही होती है तो उसको हम present continuous से describe करते हैं for example gym is watching television at the moment तो at the moment मतलब बोलते समय जिम जो है वो television देख रहा है तो यह आ जाएगा यह हमारा हमने describe किया है जो घटना हमारी घटित हो रही है at the moment उसको कटित किया तो gym is watching television at the moment बोलते समय जिम जो हो तेलीजन देख रहा है दूसरा describe in action that is taking place now but not exact moment of speech अब देखिए बोलते समय जो बिल्कुल जैसे मैं बोल रहा हूं उस समय वो घटना घटित नहीं हो रही है लेकिन एक long period में वो घटना घटित होते जा रही है जैसे for example john is working in लंदन पर जौन जो है वो काम कर रहा है लेकिन ऐसा तो नहीं कि जिस समय में बोल रहा हूं उसी समय कर रहा है लेकिन इस period में वो काम कर रहा है ठीक है ना तो जिस समय माल लीजे कि जो हमारा यह अभी present समय उसमें जौन जो है वह अभी लंदन में और वहां काम कर रहा है तो इस तरीके से भी हम इसको बताने के लिए यूज करते हैं प्रेजंट कंटिनियूस को तो आइटिंग आपको समझ में आ रहा होगा उसके बात में हम लेते हैं कि डिस्क्राइब एन इवेंट प्लांड इन दफ्यू करते हैं लेकिन ऐसा निया कि ग्रामर के एसाब से ठीक हो आइं फ्रेंट जैसे इसका एक्जामपल ले लेते हैं आयम टेकिंग माइफ्रेंच क्लास इस ऑन टूजडे अब ऐसा तो नहीं है कि जब स्पीकर बोल रहा है एड़ दा मॉमेंट बोलते समय ही वह फ्रेंच क्लास सीख रहा है तो इसलिए उसमें भी हम बोलते कि आयां हम टेकीं माइफ्रेंच क्लास ऑन टूजडे कि मैं हर टूजडेइच को अपनी फ्रेंच क्लास लेता हूं तो इस तरह कि प्रेजनट केंटूनेश का इस्तमाल करते हैं तो दोस्तों प्रेंट कंटिनेश जो वह बहुत बहुत ही सिंपल टैंस और इसका बहुत ही वाइडली यूज है इसका बहुत ही ज्यादा यूज होता है तो मैं आप से आग्रह करूंगा कि आप प्रेजंट कंट्यूर्स टैंस के ऊपर बहुत अच्छी पकड़ बना लेंगे तो आपकी इंग्लीस लेंग्विज में सिच्वेशन अभी देखें टम्प्रेरी सिच्वेशन होती है कि जो कुछी समय की होती है उनको टम्प्रेरी सिच्वेशन पोलते हैं इसका एक्जम्पल क्या हुआ हुआ I'm staying with a friend for a few days अब देखिए मैं दोस्त के साथ रह रहा हूं कुछ दिनों के लिए तो मैं आसा तो नह रह रहा हूं staying मतलब रहना और हमने बात की थी I'm taking my french classes taking मतलब लेना टेक मतलब लेना और प्रेजंट कंट्यूनियर से तो आई एंजी आ जाएगा तो टेकिंग हो जाएगा ठीक है अच्छा next example लेते हैं इसका next uses क्या है to emphasize the frequency of an action अब frequency का मतलब होता है कि कितनी बार आप उसको करते हो frequency मतलब कितनी बार तो action मतलब आपने कोई भी कारिया किया तो उसका emphasize करना मतलब उसको जोर देना उस चीज़ के उपर तो अगर कोई कामा बार बार कर रहे हो उस चीज़ के उपर जोर देना जोर देके बोलना जैसे कि the child is always crying for no good reason अभी बच्चा जो है सबको पता है कि जाजता रोता रहता है है ना और कई बार कोई बिना reason के भी रोता है तो यह एक normal घटना जो बार बार घटित होती है तो और हम इस पर emphasize करना चाहते हैं जोर देना चाहते हैं तो इसलिए हमने crying इस्तमाल किया है ना हमने यह नहीं बोला that child is always cry नहीं हमने बोला that child is always crying क्योंकि हम यह बोलना चाहिए रहता है रोता ही रहता है मतलब वह continuity रोता ही रहता है और तो दट चाहिए इस आलवेस crying for not good reason मतलब अच्छा कारण के लिए मतलब ऐसा ही रोता रहता कोई अच्छा उसके पास में कारण नहीं होता रोने का और हम क्या-क्या उसकरते है इसका to describe a changing situation changing situation बताने के लिए हम इसका इस्तुमार करते हैं जैसे कि her health is improving by lips and bounds उसकी जो स्वास्त है वो improve हो रहा है तो improving स्वास्त इंप्रूव हो रहा है तो इसलिए हमने improving का यूज किया तो इसके एक्जामपन लेते हैं सबसे पहला I am eating a fruit देखिए I am eat eat मतलब होता है खाना तो I am eating a fruit क्योंकि continuous से तो ing आ जाएगा I am eating a fruit they are playing football अब दे है तो आ रहाएगा दे आर यू और दे के साथ में आ रहाता है तो दे आर प्लेइंग प्ले मतलब खेलना ing आएगा दे आर प्लेइंग फुटबॉल वो फुटबॉल खेल रहे हैं वी आर गोइंग टू स्कूल हम स्कूल जा रहे हैं वी तो आ रहाएगा वी आर गोइंग टू स्कूल जाना हम स्कूल जा रहे हैं तक टीचर इस टीचिंग इ तो तीच पढ़ाना तो तीचर is teaching in a class, शी इस वाचिंग अ कॉमडी मूवी, वो जो है वह है एक कॉमडी मूवी देख रही है, तो इस आएगा शी के साथ में, शी इस वाचिंग अ कॉमडी मूवी, बेन इस रीडिंग अब बोग, अब बेन है और तो बेन तो सिंगलर है, तो Bain is reading a book बैन बैन बोक जो है वह serd कर रहा है The sun is shining जो सूर्य है वो शाइन कर रहा है ठीक है तो the sun is shining Harry is singing a song Harry जो है वो गाना गा रहा है sing गाना singing a song Harry is singing a song they are listening to music they are listening to music वो संगीत सुन रहे हैं listening सुनना लिसन होता सुनना और क्योंकि continuous है वो कर रहे हैं कम सुन रहे हैं समय तो दे आर लिसनिंग to music they are listening to music ओके नेक्स्ट है यू आर लिविंग इन लंदन यू आर लिविंग इन लंदन तो लंदन आपको पता है कि एक सहर का नाम है और लीव मतलब रहना और वह अभी क्योंकि करंट में रहा है तो यू आर लिविंग इन लंदन तुम लंदन में रहे रहे हो चिल्डरन आर प्लेइंग उन ता ग्राउंड बच्चे मैदान में खेल रहे हैं चिल्डरन आर अब देखे चिल्डरन जो बहु अचन है चिल्डरन जो सिंगलर नहीं जब भी हम चिल्डरन बोलते तो उसमें बहुत सारे बच्चों की बात करते हैं ठीक है चिल्डरन आर प्लेइंग उन दा ग्राउंड बच्चे मैदान पर खेल रहे हैं चिल्डरन आर प आफिस जा रहे हैं, यानि अपने काम पर जा रहे हैं, they are going to the office, गो मतलब जाना और जा रहे हैं तो going हो जाएगा, ठीक है, jack is learning music, jack जो है, वो music learn कर रहा है, learning सीखना, jack जो है, वो music सीख रहा है, तो jack is learning music, we are doing great work, हम बहुत ही अच्छा कार्या कर रहे हैं, great मतलब अच्छा या महान, तो we are doing, तो we यह तो आर आ जाएगा, we are doing a great work, उसके बाद है, she is suffering from a stomach ache, stomach ache होता, पेट का दुखना, तो she है, और तो उसके साथ में is आएगा, she is suffering from a stomach ache, she is suffering from a stomach ache, I am learning English, मैं English सीख रहा हूं, तो learn सीखना, और क्योंकि मैं भी सीख रहा हूं, तो I am learning English, मैं English सीख रहा हूं, ठीक है, I am learning English, I am learning English, they are speaking too loud, they are speaking too loud, too मतलब होता है कि जादा, loud मतलब जादा तेज बोल रहे हो, they are speaking too loud, वो बहुत जादा तेज बोल रहे हैं, they are speaking too loud, अगर यहां पर he होता, तो he is speaking too loud, and she is speaking too loud, ठीक है, तो लड़की होता तो she, लड़का होता तो he, I am going to swimming class, I am going to swimming class, तो मैं जो है, वो actually mistyping है, यह swimming के जगा swimming होना है, तो I am going to swimming classes, मैं तैरने की तैराक्य की classes के लिए जाता हूं, I am going to swimming classes, यह जा रहा हूं, ठीक है, मतलब इस period में मैं जा रहा हूं, the dog is barking, the dog is barking, जो कुटा है वो भोक रहा है, जिसा भोकना होता है ना, उसको बोलते है बार्किंग, तो the dog is barking, अब dog is singular है, तो is आएगा, dogs होता तो आ रहा जाता, the dogs are barking, अगर बहुत सारे कुटे भोकने होते तो, एक ही है, तो the dog is barking, ठीक है, तो I hope कि आपको समझ में आया होगा, this is end of our lecture 10, और यह था present continuous tense, मैं इसका अगला पार्ट भी ले के आऊँगा, बट लेटर आप इन सभी sentences को पढ़ें, रिपीट करें और सीखें, और repetition is the key for fluency, तो मिलते हैं अगले lecture में, तब तक के लिए, thank you.